जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित है। इस पूरे महीने भगवान भोलेनाथ की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। भगवान शिव बहुत ही जल्द प्रसन्न होते हैं तो क्रोध के कारण बहुत जल्द रौद्र रूप भी धारण कर लेते हैं। माना जाता है कि सावन के महीने में शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा, चंदन और अक्षत चढ़ाने से शिव जी जल्द प्रसन्न होते हैं। वहीं कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें भूल कर भी शिवलिंग पर या शिव जी पर अर्पित नहीं करनी चाहिए। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि शिवलिंग पर भूल कर भी कौन-कौन सी चीज़ें नहीं चढ़ानी चाहिए, अन्यथा शिव जी क्रोधित हो सकते हैं। दोस्तों, शिवलिंग पर कभी भी केतकी का फूल अर्पित नहीं करना चाहिए। पौराणिक कथा के अनुसार केतकी के फूल ने ब्रह्मा जी के झूठ में साथ दिया था, जिससे नाराज होकर भोलेनाथ ने केतकी के फूल को श्राप दिया। शिव जी ने कहा कि शिवलिंग पर कभी भी केतकी के फूल को अर्पित नहीं किया जाएगा। इसी श्राप के बाद से शिव को केतकी के फूल अर्पित किया जाना अशुभ माना जाता है। आपको बता दें, यूं तो तुलसी की पत्तियां पूजा में काम आती हैं, लेकिन भगवान शिव की पूजा के लिए नहीं। ध्यान रखें कि शिवलिंग पर कभी भी तुलसी की पत्तियां अर्पित नहीं करनी चाहिए। भगवान शिव ने तुलसी के पति असुर जलंधर का वध किया था, इसीलिए उन्होंने स्वयं भगवान शिव को अपने अलौकिक और दैवी गुणों वाले पत्तों से वंचित कर दिया। यही कारण है कि शिवलिंग पर तुलसी की पत्तियां नहीं चढ़ाई जाती हैं। दोस्तों, शिवलिंग पर नारियल अर्पित किया जाता है, लेकिन नारियल के पानी से अभिषेक नहीं किया जाता है। देवताओं को चढ़ाया जाने वाला प्रसाद ग्रहण करना आवश्यक होता है। इसके अलावा शिवलिंग पर हल्दी भी नहीं चढ़ानी चाहिए। दोस्तों, शिव के अतिरिक्त लगभग सभी देवी देवताओं के पूजन में हल्दी गंध और औषधि के रूप में प्रयोग की जाती है। शास्त्रों के अनुसार शिवलिंग पुरुष तत्व का प्रतीक है और हल्दी स्त्रियों से संबंधित चीज है। इसी वजह से शिवलिंग पर हल्दी नहीं चढ़ाई जाती है। आपको बता दें कि शिवलिंग पर शंख से जल भी अर्पित नहीं करना चाहिए। दैत्य शंखचूड़ के अत्याचारों से देवता परेशान थे। भगवान शंकर ने त्रिशूल से उसका वध किया था, जिसके बाद उसका शरीर भस्म हो गया। उस भस्म से शंख की उत्पत्ति हुई थी। शिव जी ने शंखचूड़ का वध किया, इसीलिए कभी भी शंख से शिव जी को जल अर्पित नहीं किया जाता है। आपको बता दें कि शिव जी पर कभी भी सिंदूर और कुमकुम भी अर्पित नहीं करना चाहिए। सिंदूर सुहागिन महिलाओं का गहना है। स्त्रियां अपने पति की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य के लिए अपनी मांग में सिंदूर भरती हैं।
इसीलिए शिवलिंग पर कभी भी सिंदूर अर्पित नहीं करना चाहिए। इसके अलावा ध्यान रखें कि शिव जी को कभी भी टूटे हुए चावल ना चढ़ाएं। भगवान शिव पर हमेशा अक्षत यानी साबुत चावल चढ़ाने चाहिए। टूटा हुआ चावल अपूर्ण और अशुद्ध होता है, इसीलिए ये शिव जी पर नहीं चढ़ाया जाता है। एक बात बता दूं कि जब भी आप शिवलिंग पर दूध चढ़ाएं तो किसी बर्तन से चढ़ाएं। कुछ लोग होते हैं जो सोचते हैं कि सीधे दुकान से दूध का पैकेट खरीद कर डायरेक्ट पैकेट से ही शिवलिंग पर दूध चढ़ाते हैं, तो ऐसा करने से बचना चाहिए। शिवलिंग पर हमेशा बर्तन से ही दूध चढ़ाना चाहिए। दूध चढ़ाते वक्त एक बात का और ध्यान रखें कि दूध बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। कभी भी शिवलिंग पर गर्म दूध नहीं अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, शिव जी की पूजा में बहुत से भक्तजन शिवलिंग पर लोहे या स्टील के लोटे से जल अर्पित करते हैं, जो कि गलत है। भगवान भोलेनाथ पर हमेशा पीतल, कांसे या तांबे के लोटे से जल चढ़ाना चाहिए, ना कि स्टील के बर्तन से। दोस्तों, शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करने से महादेव शीघ्र प्रसन्न होते हैं। मान्यता है कि भगवान शिव की आराधना बेलपत्र के बिना अधूरी मानी जाती है, लेकिन ध्यान रखें कि कभी भी शिवलिंग पर कटी फटी बेलपत्र अर्पित ना करें, अन्यथा शिव जी क्रोधित हो सकते हैं। तो दोस्तों, इन चीज़ों का आप विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।